हाय, तो आइए आज शुरू करते हैं एक और मज़ेदार कहानी। और इस कहानी ने counselling को एक अलग ही पायदान पे पहुंचा दिया था। Normal husband wife, boyfriend girlfriend में बहुत सारी परेशानियां होती हैं और एज ए psychologist आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता है जब तक कि आपको आउट ऑफ द बॉक्स कोई सोल्यूशन ना चाहिए हो। तो इस कहानी ने मुझे बहुत कुछ सिखाया, ज़िंदगी की बहुत सारी नए आयाम जो थे वो देखने को मिले। ये one of the rarest case था। हुआ क्या, दो स्टूडेंट थे, यूनिवर्सिटी में एक साथ पढ़ते थे, धीरे धीरे आपस में प्यार हो गया, लाइफ बहुत अच्छी लगती थी, घूमना फिरना, खाना, आउटडोर्स पे जाना, एक साथ रहना, लिविंग इन रहना, सब कुछ, और लाइफ बहुत हसीन थी। तो आठ साल के बाद में जब पढ़ाई जो है ऑलमोस्ट मुकम्मल हो गई थी, तो अब कुछ पर्पज़ नहीं था साथ रहने का यूनिवर्सिटी में, तो वो इस relationship को अगले पायदान पे ले जाना चाहते थे। पर लड़का इंटरेस्टेड नहीं था, बिकॉज उसके हिसाब से अब कुछ ऐसा नया रह नहीं गया था, या और कुछ उसके मन में ऐसी बातें थी जिससे उसे लगा कि अब शादी करने की क्या ज़रूरत है, we have known each other for such a long time, that's all. तो फिर फीमेल ने थोड़ी आर्म ट्विस्टिंग करी, कुछ टेढ़ा मेढ़ा किया और समहाउ वो शादी हो गई। दोनों बहुत अच्छे परिवार से थे, शादी बहुत अच्छी हुई, रिच फैमिलीज थी। उसके बाद एक साथ रहना शुरू किया, छः साल वो एक साथ रहे और उसके बाद में फिर दो बच्चे भी हो गए। और मेरी एंट्री तब होती है जब फीमेल ने मुझे अप्रोच किया कि there is something not okay in our married life, कुछ तो है। मैंने बहुत ट्राई की है, मैंने जैसे फीमेल्स होती हैं आसपास से फाइंड आउट करने की कोशिश करती हैं, लोगों से बातचीत करती हैं, लेकिन मुझे कुछ ऐसा समझ नहीं आ रहा, but there is something not okay, I am not really finding him any longer interested in me. तो डिटेल में जब बातचीत हुई तो ये सब पता लगा जो मैंने आपको बताया। तो उसके अलावा उसने मुझे इन्फॉर्मेशन दी कि my husband is doing very well, वो बहुत अच्छा कर रहे हैं और बिज़नेस के टूर पे जाते हैं। और जब मैंने पता करने की कोशिश की कि किसी और फीमेल का तो चक्कर नहीं है, बिकॉज जनरली ऐसा होता है, तो she said no, कोई फीमेल का चक्कर नहीं है, बल्कि उनके ऑफिस में एक आधी फीमेल है रिसेप्शनिस्ट, बाकी कोई फीमेल है ही नहीं। और वो जब ट्रिप पे भी जाते हैं तो उनके साथ उनके असिस्टेंट जो होते हैं वो भी मेल होते हैं।
अब उनके हस्बैंड counselling को बिल्कुल तैयार नहीं थे, तो अब क्या किया जाए। एनीवे, दो चार दिन मैंने उनके सेशन लिए और बहुत सारी बातें की। फीमेल कुछ कर नहीं रही थी, तो मैंने उनको थोड़ा सा उनका मोरल बूस्टअप किया कि आप थोड़ा एक एनजीओ शुरू करिए। She was very kind hearted woman and very caring person, समाज के लिए बहुत कुछ करना भी चाहती थी। तो I told her कि अपार्ट फ्रॉम एक हस्बैंड दो बच्चों की जो फैमिली है, इसके अलावा भी I think you have energy and potential to look after so many people, inspire so many people. तो she started off with an NGO. वो एनजीओ आजकल बहुत अच्छा कर रही है। करते करते और जब डिटेल में हस्बैंड के बारे में पता किया तो फिर मुझे थोड़ा डाउट हुआ कि शायद ये बात ना हो। तो फिर एज ए psychologist हम जनरली ऐसा करते तो नहीं हैं, लेकिन फिर मुझे भी कुछ चीज़ें फाइंड आउट करनी थी, तो I started interacting with couple of people जो उनके साथ ट्रैवल करते थे, और तब पता लगा कि वो श्रीमान जी gay हैं। अब ये बात उनकी वाइफ को बताना जो है थोड़ा सा अनकंफर्टेबल था, but I had no other option than to tell her, and I broke this news to her that he is gay and he is more interested in boys these days than anything else. So उसकी वाइफ ने फिर सपोर्ट किया मुझे कि शायद मुझे भी ऐसा लगता था, but I was not very sure of, but this is the situation and अब मुझे बहुत अनकंफर्टेबल लग रहा है कि my married life is almost on ruins. अब मैं क्या करूं? It is very difficult to be with him because situation जो है बहुत अनकंफर्टेबल होती जा रही है। अब साइकोलॉजी इसका क्या इलाज देगी? कमेंट करिए, जितने भी psychologist बैठे इसको सुन रहे हैं, बहुत सारे बडिंग psychologist हैं, ज़रा कमेंट करके बताइए कि आप इसका क्या सोल्यूशन दोगे। आठ साल की marriage, मतलब आठ साल डेट किया, सिक्स इयर्स marriage को हुए और उसके बाद में दो बच्चे भी हो गए, and now suddenly wife gets to know that the guy she is married is a gay. तो किसी तरीके से मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था। I contacted her husband and I said I am a psychologist and I don't know how you going to react to it, but I need to talk to you. And he agreed. He came and uh, we spoke heart to heart talk. And मुझे लगा था कि उनको भी हेल्प की ज़रूरत है, बट वो शायद किसी को कांटेक्ट नहीं कर पा रहे थे, वो किसी को बताना भी नहीं चाहते थे। So he said yes I am gay and I love my wife, लेकिन अब सिचुएशन ऐसी है कि मैं क्या करूं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है।
And I found kind of a guilt feeling in his talk. और मैंने इस गिल्ट फीलिंग का पूरा फ़ायदा उठाया। कैसे फ़ायदा उठाया? I said, you want to save this relationship? He said, yes, I can do anything, but my sexual preferences जो हैं उस केस में मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। तो I said, perfectly fine. So then I had a joint session for both of them. Of course it was बहुत सेंटी सा सीन हो गया था, but somehow, and then I asked both of them to separate, not officially separate, just live separately. So financial, they had no issues, so they hired another house, and, uh, husband was living in one house and the female with two kids was living in a different sector and a different house. And I asked her husband that, look, I want you to woo this female as a girlfriend once again as you did in your university days. तो उसके चेहरे पे चमक आ गई एंड, uh, शायराना अंदाज में फ्लावर्स के बुके लेकर के, गिफ्ट्स लेकर के, इलांटे तब तक आ चुका था। He started wooing her again. रात रात को बात करना, टेक्स्ट करना, फ्लावर्स भेजने, गिफ्ट्स भेजने, हर फंक्शन को अच्छे से सेलिब्रेट करना, सरप्राइज विजिट करना, सडनली गाड़ी लेके पहुंच जाना कि okay let's go to Kasauli, something like this. और उनकी लाइफ पटड़ी पे आ गई। द मोमेंट आई सॉ कि उनकी लाइफ पटड़ी पे आ गई है, आई डीलिंक्ड। जनरली हम लोग एज ए counsellor यही करते हैं कि जब, बिकॉज हमारी, हमारा इस्तेमाल जो होता है वो दो तीन महीने के लिए या ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने के लिए होता है। उसके बाद में द मोमेंट हम एज ए गैप को ब्रिज करते हैं, उसके बाद में जैसे उनकी लाइफ नॉर्मल हो जाती है, हम लोग डीलिंक कर जाते हैं। तो ये सब हो गया। I happen to meet them, I think it was more than a year or so, somewhere, can't name that function. And, uh, I really met a happy couple. They were very happy together and enjoying each other. Now they were living in the same house, and the husband started paying attention to her, and everything was beautiful. But in the end of the function, husband happened to talk to me in private, and he said, Sir, सब कुछ अच्छा हो गया, thank you very much, लेकिन मेरी वो आदत नहीं छूटी है। So I had to give him little psychology का ज्ञान दैट gay जो होते हैं वो दो किस्म के होते हैं। एक gay होते हैं जो बाई बर्थ होते हैं, जिसका कोई इलाज नहीं है, वो gay हैं वो हैं, there is nothing wrong in it, it is nothing which they have done anything wrong. और एक होते हैं मॉडिफाइड। जनरली बॉयज़ या गर्ल्स, गर्ल्स हॉस्टल में या बॉयज़ हॉस्टल में रहते हैं, तो कई बार they are forced into something very uncomfortable by virtue of which they attain this kind of a stuff and they become very comfortable in this. Because I've handled a lot of cases of girls liking uh, the same sex people, etc. और घर वालों को पता नहीं होता है बिकॉज इसको अभी भी टैबू समझा जाता है हमारी सोसाइटी में। तो अगर तो मॉडिफाइड है तो एक psychologist आपको बहुत हेल्प कर सकता है to come out of it. But अगर बाई बर्थ है, you have to live with it, right? Okay, तो मुझे लग रहा है कि नेक्स्ट स्टोरी में I will talk to you about a pair of girls where the girl refused to get married and the family had no idea that she doesn't want to get married because she was seeing another girl. So this is what I intend talking to you in the next story. I hope आज की स्टोरी आपको अच्छी लगी होगी। अब समस्या ये है कि जब भी मैं लाइव सेशन करना चाहता हूँ, यूट्यूब से मैसेज आता है कि you have only four five hundred subscribers, you need to have one thousand subscribers. So guys, if you like this story and you want me to continue this kind of a counseling stories, do something, make this channel reach about 1000 subscribers. Then I think I can almost every day conduct a live session. All the best. Take care. Life is really beautiful.